हमारे शरीर के कंकाल तंत्र यानी कि स्केलेटन सिस्टम में कौन सी हड्डी कहां पर होती है, उसका क्या नाम होता है, ये जानते हैं आज इस छोटी सी वीडियो में। जैसे कि आपको पता है कि हमारे कंकाल तंत्र यानी कि स्केलेटन में टोटल 206 हड्डियां होती हैं, ये सभी को पता है। अब इसमें से याद रखना जो हमारा कंकाल तंत्र है इसे दो हिस्सों में हम देख सकते हैं। पहला हिस्सा कहलाता है अपेंडिकुलर स्केलेटन, जिसे उपांगीय कंकाल कहते हैं। ये वो हिस्सा होता है कंकाल का जो कि अक्ष से यानी कि कंकाल की एक्सिस से बाहर की तरफ होता है, जैसे हमारे हाथ, पैर, हमारे कूल्हे की हड्डियां एटसेट्रा। जबकि दूसरा हिस्सा होता है बच्चों एक्सियल स्केलेटन, जिसे हम अक्षीय कंकाल कहते हैं। अक्षीय कंकाल हमारे भीतरी अंगों की जैसे ब्रेन की, हार्ट की, लंग्स की, इन सब की रक्षा करता है। अपेंडिकुलर स्केलेटन में कुल 126 हड्डियां होती हैं, जबकि एक्सियल स्केलेटन में कुल 80 हड्डियां होती हैं। आइए बात करते हैं कि ये हड्डियां कहां-कहां कितनी होती हैं। जैसे कि आर्म में एक हाथ में लगभग 30 हड्डियां होती हैं, तो दोनों हाथों में 60 हड्डी होती हैं। जबकि एक टांग में भी 30 हड्डियां होती हैं, तो दोनों टांगों में टोटल 60 हड्डियां होती हैं। बात करें पेल्विक की, यानी कि श्रोणी मेखला जो होती है बच्चों, कूल्हे की हड्डी जो होती है, इसमें दो हड्डियां होती हैं, जबकि क्लेविकल और स्कैप्यूला यानी कि हमारी ये कॉलर बोन जो कि हमारे कंधों से जुड़ी रहती है, और एक अगर आप अपने हाथ पीछे की तरफ करेंगे तो दो पंखों जैसी हड्डियां दिखाई देंगी, जिन्हें हम स्कैप्यूलास कहते हैं। इन्हें अंश मेखला कहते हैं। इनमें टोटल दो और दो चार हड्डियां होती हैं, जबकि टोटल हड्डियां यहां से हम देख रहे हैं 126 हो गई हैं। बात करते हैं एक्सियल स्केलेटन यानी कि अक्षीय कंकाल की 80 हड्डियां कहां कहां होती हैं। वर्टेब्रल कॉलम कशेरुक स्तंभ यानी कि आपकी रीढ़ की हड्डी में टोटल 26 हड्डियां होती हैं, जबकि हमारे ठीक रिब्स के बीच में यानी कि पसलियों के बीच में एक बड़ी हड्डी होती है जिसे स्टर्नम या उरोस्थि कहते हैं, ये एक होती है। रिब्स टोटल जो पसलियां होती हैं ये 24 होती हैं, जिनमें से 12-12 दाईं और बाईं तरफ होती हैं। स्कल बोन जो हमारा कपाल है उसमें टोटल कितनी हड्डियां होती है, इसमें 22 हड्डियां होती हैं। दोनों कानों में तीन इस कान में, तीन इस कान में, यानी कि छोटी छोटी हड्डियां होती हैं, टोटल 6 हड्डियां होती हैं। और एक हाइड बोन होती है जिसे कष्टिका हम कहते हैं, और ये ठीक हमारे जबड़े से मैंडिबल हड्डी के ठीक नीचे होती है, ये भी एक होती है। तो इन सबको अगर मिला के देखें तो टोटल 80 हड्डियां होती हैं एक्सियल स्केलेटन यानी कि अक्षीय कंकाल में। आइए देखते हैं हाथ में कौन कौन सी हड्डी होती है। तो हमारे हाथ में कोहनी से लेकर कंधे तक की जो बड़ी हड्डी है बच्चों, ये वाली, इसको हम कहते हैं ह्यूमरस। उसके बाद नीचे कोहनी से हमारी इस क-, यहाँ तक कलाई तक जो हड्डियां होती हैं ये दो होती हैं। इसमें से एक हड्डी आपकी अंगूठे की तरफ होती है और एक हड्डी कन-, सबसे छोटी उंगली जो होती है उसकी तरफ होती है। तो जो हड्डी आपके अंगूठे की तरफ होती है उसे हम कहते हैं रेडियस, जबकि वो हड्डी जो कि हमारी छोटी उंगली की तरफ होती है उसे हम कहते हैं अल्ना। तो इसे हम कहते हैं बच्चों अल्ना हड्डी। ओके, उसके बाद जो हमारी कलाई होती है बच्चों, कलाई, कलाई में ये देखिए आप यहाँ पे ये छोटी छोटी 8 हड्डियां होती हैं। कितनी हड्डियां होती हैं बच्चों? ये छोटी छोटी 8 हड्डियां होती हैं और हम अपनी कलाई को कहते हैं कार्पल। कार्पल्स के आगे होता है बच्चों हमारी हथेली का हिस्सा जिसे हम मेटाकार्पल कहते हैं, इसमें 5 हड्डियां होती हैं। उसके बाद उंगलियां होती हैं, इन उंगलियों में भी कुछ हड्डियां होती हैं आपको पता है, और इनमें होती हैं कुल 14 हड्डियां। तो इन सबको अगर जोड़ लें हम बच्चों तो हमारे पास 30 हड्डी आ जाएगी एक हाथ में, और दूसरे हाथ में बच्चों मिलाकर टोटल 60 बोन्स हो जाएंगी।
अब बात करते हैं बच्चों किसकी, अब बात करते हैं टांग की। टांग में भी टोटल एक टांग में तीस हड्डी तो दो टांगों में साठ हड्डियां होती हैं। कहां कहां होती है देखिए, सबसे ये देखिए सबसे लंबी हड्डी, सबसे मजबूत हड्डी जिसे हम कहते हैं बच्चों फीमर, इस हड्डी को हम कहते हैं फीमर। फीमर के ठीक नीचे एक ये कटोरी नुमा हड्डी होती है जिसे हम कहते हैं पेटेला। पेटेला हड्डी जो है बच्चों वो आपकी एक कटोरी जैसी संरचना होती है जो घुटने की हड्डी कहलाती है। उसके नीचे एक ये जो चमकदार हड्डी होती है इसे टीबिया कहते हैं, और इसके बराबर में एक सपोर्टिव हड्डी होती है जिसे हम फिब्यूला कहते हैं। अब उसके बाद टखने के आसपास ये वाले हिस्से को हम बच्चों क्या कहते हैं, टार्सल कहते हैं। यानी कि टखने के आसपास जो टोटल हड्डियां हैं वो सात होती हैं। सात क्यों होती है? क्योंकि एक हड्डी पटेला पे चली गई यहां से उठकर, ऐसा मान के आप याद कर सकते हैं। टार्सल में टोटल कितनी हड्डियां हो गई, सात। टार्सल के बाद आपका जो पैर का तला होता है उसमें ये देखिए बच्चों ये पांच हड्डियां होती हैं यहां पर, वन टू थ्री फोर फाइव, इसे कहते हैं मेटाटार्सल। और इस पैर की उंगलियों को भी हम फ्लेंजिस कहते हैं बच्चों, पैर की उंगलियों को भी हम क्या कहते हैं, फ्लेंजिस कहते हैं बच्चों। तो यहां पर भी आप देखेंगे कि फ्लेंजिस जो होती हैं बच्चों यहां पर ये भी हड्डियां होती हैं। फ्लेंजिस कितनी होती हैं बच्चों, मैंने यहां पर लिखा है फ्लेंजिस होती हैं चौदह अगेन। अब इन सबको अगर आप जोड़ लेंगे तो टोटल तीस हड्डी एक टांग में, यानी कि दो टांगों में टोटल कितनी होंगी बच्चों, साठ हड्डियां होंगी। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं पेल्विक यानी कि कूल्हे की हड्डी जिसे हम श्रोणी मेखला कहते हैं। इसमें दो हिस्से होते हैं, एक ये वाली हड्डी एक ये वाली हड्डी। फीमेल का जो पेल्विस है वो थोड़ा बड़ा होता है जबकि मेल का पेल्विस थोड़ा छोटा होता है, ये भी आपको याद रखना होगा। अपेंडिकुलर में ही आगे देखते हैं बच्चों क्लेविकल यानी कि एक कॉलर बोन जो होती है, यहां पर देखिए दो हड्डियां कॉलर बोन में है और दो पंख जैसी जो दो हड्डी हमारे पीछे की तरफ दिखाई देती हैं, ऐसे करने पर ये दो हड्डियां हो गई, तो ये टोटल हो जाती है बच्चों चार। इन्हें कहते हैं अंश मेखला। क्या कहते हैं, अंश मेखला। अब बात करते हैं तो ये टोटल 126 हड्डी का डिस्ट्रीब्यूशन था। अब बात करते हैं बाकी बची एक्सियल स्केलेटन में जो 80 हड्डियां हैं उनका डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं। तो वर्टेब्रल कॉलम जिसमें टोटल 26 हड्डियां होती हैं किसी वयस्क यानी कि एडल्ट में, जिसमें गर्दन की हड्डियों को हम क्रेविकल क्या कहते हैं बच्चों, सर्विकल कहते हैं, माफ कीजिएगा, और इसे हम ग्रीवा के नाम से जानते हैं। ये सात होती हैं, इनको हम सी वन से सी सेवन तक रिप्रेजेंट करते हैं, सी वन सी सेवन, ठीक है। उसके बाद नीचे का जो हिस्सा है इसे कहते हैं थोरेसिक, थोरेसिक को हम वक्ष कहते हैं बच्चों। इसमें टोटल बारह हड्डियां होती हैं, तो ये टी वन से बच्चों टी वन से टी ट्वेल्व तक होती हैं, याद रखिएगा। उसके बाद कमर की जो हड्डियां होती है जिसे कटी कहते हैं या लंबर कहते हैं बच्चों, लंबर जो होती है बच्चों उसमें पांच हड्डियां होती हैं, इन्हें एल वन से, ये एल वन से बच्चों एल फाइव तक होती हैं, ओके। उसके बाद बच्चों सैक्रम जो होता है जिसे त्रिकास्थि कहते हैं, ये छोटे बच्चों में तो पांच होती है, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती है ये आपस में फ्यूज हो जाती है, एक दूसरे में समाकर एक हड्डी बन जाती है। तो त्रिकास्थि वैसे तो एक ही होती है सैक्रम, लेकिन बच्चों में पांच होती है, लेकिन बड़े होने पर ही हम गिनते हैं हड्डियों को तो एक होती है बच्चों। इसी तरीके से बच्चों, ठीक है, इसी तरीके से बच्चों ये जो छोटे सा पोर्शन आप देख रहे हैं इसे कॉकिक्स या पुंज कहते हैं या पुच्छास्थि कहते हैं या फिर अनुत्रिक कहते हैं। ये चार होती हैं वैसे, लेकिन फ्यूज होकर ये भी एक बन जाती हैं। तो अगर इन सबको जोड़ लें तो हम देखेंगे टोटल 26 हड्डियां होती हैं किसी वयस्क में, उसकी रीढ़ की हड्डी में यानी कि वर्टेब्रल कॉलम में।
स्टर्नम जो है बच्चों याद रखना, हमारे यहां पर जो सीना होता है उसके ठीक बीच में एक बड़ी हड्डी होती है जिस पर आकर पसलियां जुड़ती हैं। तो स्टर्नम सिर्फ एक होती है। अब स्टर्नम के दाईं और बाईं तरफ 12-12 पसलियां यानी कि रिब्स होती हैं, जिसमें से 10-10 रिब्स इस स्टर्नम से आगे जुड़ती हैं, बाकी नीचे की दो जो आपकी पसलियां होती हैं या रिब्स होती हैं वो फ्री रहती हैं, वो इससे नहीं जुड़ती हैं बच्चों। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब स्कल बोन, स्कल में वैसे तो टोटल 22 हड्डियां होती हैं, याद रखना बच्चों, लेकिन स्कल बोन को दो हिस्सों में तोड़ा जाता है। एक हम कहते हैं बच्चों क्रेनियल बोन्स। क्रेनियल बोन्स वो होती हैं जो कि हमारे सर को, हमारे ब्रेन की रक्षा करती हैं, हमारे, ठीक है, हाँ, मस्तिष्क की रक्षा करती हैं। तो ये टोटल कितनी होती है बच्चों? ये 8 होती हैं। इनके नाम अलग से याद करने जरूरी नहीं है, वैसे मैंने दिए हैं, आप चाहें तो याद कर सकते हैं इस, ठीक है। तो 22 में से 8 ही हो गई, जबकि 14 हड्डियां फेशियल यानी कि चेहरे के आसपास होती हैं, ये वाली 14 हड्डियां होती हैं, ठीक है। इनमें एक बहुत ही मजबूत हड्डी होती है बच्चों मैंडिबल, जैसे कि आपको पता है। तो ये हो गई बच्चों 14 वो, और चौदह आठ आपकी कौन सी हो गई बच्चों? 8 आपकी हड्डियां हो गई आपको क्रेनियल, ठीक है, और 14 हड्डियां हो गई हैं बच्चों फेशियल। इनको मिलाकर आप देखेंगे तो कितनी हो जाएंगी बच्चों? टोटल, टोटल 22 हो जाएंगी। तो ये सिर्फ स्कल की बात हुई। अब बात करते हैं कान। याद रखना कान की हड्डियां स्कल में नहीं आती। अगर वो पूछता है सिर में कितनी हड्डियां होती है तब इस इन हड्डियों को भी गिना जाता है। तो कान में बेसिकली 3 हड्डी होती है बच्चों, मेलस, इनकस और स्टेपिज। आपको पता है स्टेपिज सबसे छोटी हड्डी है, जबकि फीमर सबसे बड़ी है और मजबूत हड्डी है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब एक हड्डी, हड्डी जो होती है हाइड बोन होती है, जो कि ठीक जबड़े के मैंडिबल हड्डी, इसे मैंडिबल हड्डी कहते हैं, इसके ठीक नीचे पाई जाती है, ठीक है। तो ये दोनों हड्डियां आपकी स्कल में काउंट नहीं होती, लेकिन हेड में काउंट होती हैं, आपको ये याद रखना है। तो हमने देखा बच्चों कि एक्सियल में टोटल कितनी हड्डी होगी। अगर वो पूछता है सिर में कितनी हड्डियां तो आप बताएंगे 29, स्कल में पूछेगा, स्कल में पूछेगा तो आप बताएंगे बच्चों 22 हड्डियां, ठीक है। कान में 6 हड्डियां होती हैं, दोनों कानों में 3-3 हड्डियां, तो यानी कि टोटल 6, और हाइड बोन जबकि बच्चों एक होती है। आपको यह भी याद रखना है बच्चों, मेलस जो होती है बच्चों वो सबसे वीक हड्डी होती है, सबसे कमजोर हड्डी होती है। स्टेपिस सबसे छोटी हड्डी होती है, फीमर जो होती है लॉन्गेस्ट होती है, सबसे मजबूत हड्डी होती है। सबसे कमजोर ज्वाइंट बच्चों क्लेविकल का होता है, यानी कि जो हमारी कॉलर बोन होती है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर कीजिए और हमारी ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए जिसपे हम RRB ALP CBT 1 के लिए कोर्स लॉन्च कर चुके हैं और उस पर पढ़ाई शुरू हो चुकी है। तो सभी को इसका कहूंगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को ये वीडियो शेयर करके ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमारे कोर्स को परचेज कीजिए। बहुत ही अफोर्डेबल फी है बच्चों, याद रखना आप लोगों के लिए ही ये कोर्स डिज़ाइन किया गया है। Thank you very much.